आप सबको नमस्कार दिल्ली में अब करोना की स्थिती काफी नियंत्रण में आ चुकी है करोना के केसेज काफी कम हो चुके हैं और इस वक्त पूरी दिल्ली की चिंता एक ही है कि किस तरह से अर्थ विवस्था को पट्री पे लाया जाए एक तरफ और दूसरी तरफ अगर तीसरी लहर आती है तो उसकी तैयारियां पूरे जोर शोर से चल रही है आप लोग देखते भी होगे कि रोज मैं कहीं न कहीं तैयारियों का जायजा लेने के लिए जाता हूँ कल हम लोगों ने लगबग 22 नए उक्सिजन प्लांट उनका उधगाटन किया परसो उक्सिजन स्टोरेज टैंक्स का उधगाटन किया कई सारी तैयारियां तीसरी वेव को लेके चल रही है लेकिन बहुत सारे लोगों को मैं जानता हूँ जिनके लिए अब जिन्दगी बहुत मुश्किल होती जा रही है क्योंकि कमाने का कोई साधन नहीं बचाए हम भी यह समझते हैं और धीरे धीरे एक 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 को खोला जा रहा है इस हफ़ते जो निरने लिए गए हैं वो मैं आपके समक्ष रखना चाहूँगा कि कल पांच बजे इस बार इस हफ़ते का जो लॉक्ड़न है वो खतम होगा कल पांच बजे के बाद से सारी activities allowed हैं except कुछ activities हैं जो बिल्कुल prohibited हैं वो बिल्कुल allowed नहीं है और कुछ activities हैं जो restricted तरीके से allowed हैं इसका भी detailed order थोड़ी देर में आप सब लोगों को मिल जाएगा लेकिन मोटे मोटे तौर पे मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूँ कि prohibited activities जो जिन पे बिल्कुल मना ही है वो कौन कौन सी है सारे स्कूल बंद रहेंगे, college बंद रहेंगे, educational institutions बंद रहेंगे, coaching institutions बंद रहेंगे social, political, sports, entertainment, academic, cultural, religious, festival इस से related जितनी gatherings हैं, कोई भी gathering allowed नहीं होगे swimming pool बंद रहेंगे, stadium बंद रहेंगे, sports complex बंद रहेंगे cinema, theater, multiplex बंद रहेंगे, entertainment parks, amusement parks, water parks बंद रहेंगे banquet halls, auditoriums, assembly halls बंद रहेंगे business to business exhibitions, spas, gymnasium, yoga institutes बंद रहेंगे और public parks और gardens बंद रहेंगे, ये prohibited activities हैं, ये बिल्कुल पूरी तरह से बनने हैं, जो activities partly allowed हैं, restricted activities हैं वो ये हैं, सरकारी दफतर जो पिछले हफते स्थिती थी वही कि group A officers 100% attendance और बाकी सब की 50% attendance लेकिन जो essential activities हैं, जैसे hospital हैं, दूसरी police है, ये वो सब 100% वो पूरी तरह से चालू रहेंगे, private offices जितने हैं, 50% capacity पर काम करेंगे, 10 बजे से, 9 बजे से 5 बजे तक काम करेंगे, और कोशिश करेंगे ज्यादा से ज्यादा work from home की, जितने markets हैं, market complex हैं, malls हैं, वो अब पिछले हफते odd even था, कल से पूरी तरह से सारी दुकाने खुल सकती हैं, 10 बजे, लेकिन 10 बजे से 8 बजे तक शाम को, और जो restaurant हैं, वो 50% sitting capacity पर काम करेंगे, ये एक हफता हम लोग देखेंगे, markets और restaurants का, एक हफते में अगर cases बढ़ते नहीं हैं, तो इसको चालू रखेंगे, लेकिन अगर हमें लगता है कि दिल्ली में करोना के cases बढ़ने लग गए फिर से, तो हमें इस पर फिर से restriction और सक्त करनी पड़ेगी, इसलिए मेरी अब सब लोगों से गुजारिश है कि सभी market associations, सभी दुकानदार और सबसे गुजारिश है, भीड़ ना होने दें, social distancing का पालन करें, सब दुकानवाले अपने अपने दुकानों के अंदर मास्क भी रखें, किसी ने मास्क नहीं पहना हो तो मास्क उसको offer करने हैं, हफ्ते में जो weekly market से वो अलाओ की जा रही है, लेकिन एक जोन में, एक दिन में एक ही weekly market अलाओ की जाएगी, जो शादियां हैं, वो पूरी तरह से अभी public places के उपर शादियां नहीं हो सकती, banquet hall में, marriage hall में, hotel वगेरा में, अगर शादियां होनी हैं, तो 20 से जादा लोग नहीं होंगे, और घर पे या court में हो सकती है, funeral, last rights में 20 से जादा लोगों की उपस्थिती नहीं हो सकती, दिल्ली metro में 50% capacity, दिल्ली की बसों में 50% capacity, public transport, auto, e-rickshah वगेरा, ये भी allowed है, लेकिन सबकी अपनी auto और e-rickshah में 2 passengers, taxis में 2 passengers, फटफट सेवा में 2 passengers, हर एक का वो ताकि social distancing बनी रहे, उसका एक, उसकी details दी गई हैं, और religious places खोले जा रहे हैं, पर visitors अभी फिलहाल allowed नहीं होंगे, तो ये मोटे मोटे तौर पे इस हफ़ते गतिविधियां allow की जा रहे हैं, मैं उमीद करता हूँ कि इसी तरह से कोरोना के cases कम होते रहे, तो मैं समझता हूँ धीरे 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 हमारी सब की जिन्दगी पट्री पे आ जाएगी, बहुत बड़े इतरासदी है, और हमें सब को मिलके इसका मुकाबला भी करना है, और उमीद भी करनी है कि अब कोरोना के cases ना बढ़ें, भगवान करे कि तीसरी वे बनाए, नमस्क्राइब